तो हेलो एंड welcome guys, आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं GTA San Andreas। तो मैं अपने जिम से घर की तरफ भागते हुए जा रहा था, तब मैंने देखा कि गर्लफ्रेंड घर पे थी नहीं और मुझे स्वीट ने बुलाया है किसी बहुत ज़रूरी काम से। तो मेरी स्पीड हो गई थी डबल उसके घर पहुंचने की। और भाई जब मैं वहाँ पे पहुँचा तो वहाँ पर पूरी मंडली जमा थी ग्रीन गैंग की, और वो पूरी ग्रीन गैंग को लाइक पंप कर रहा था कि भाई अब से सीजे होगा हमारा लीडर और यही हमारी पूरी टीम को लीड करेगा। यहाँ तक सब कुछ ठीक था, पर जैसे ही मैंने नोटिस किया कि भाई यहाँ पर दो बंदे अवेलेबल नहीं हैं जिसका हमेशा यहाँ पर होना ज़रूरी है। एक है बिग स्मोक जो कि रहता है पर्पल गैंग वाले एरिया के आसपास, और दूसरा है राइडर जो कि हमारी कॉलोनी में रहता है। पर भाई आज वो दोनों बंदे अवेलेबल नहीं थे। इसका सीधा सीधा कनेक्शन मैंने अपने मन में बनाया, भले मैं ओवर थिंक कर रहा हूँ प्रीवियस वाले मिशन के थ्रू, जहाँ पर वो बंदे हमको छोड़कर भाग गए थे। लास्ट में उनको पता चला कि भाई ये तो बच के निकल रहे हैं, तब वो आ गए थे हमें लेने के लिए। तो भाई मुझे पूरा पूरा कनेक्शन उससे लग रहा था। तभी मेरे पास सीजर का फ़ोन आता है जो कि एक राइडर है और सीजे की बहन का बॉयफ्रेंड भी है। उसका फ़ोन आता है कि भाई यहाँ पर इस एरिया में ना इतनी गंदी चीज़ चल रही है, तुझे आकर देखना पड़ेगा। मैंने बहुत बार पूछा भाई चल क्या रहा है बता, तो कहता भाई बताऊँगा नहीं, तुझे आकर ही देखना पड़ेगा। तो भाई मैं उसके पास जाने के लिए निकल गया हूँ अपनी साइकिल लेकर फुल स्पीड में। और भाई मैं भी क्यूरियस हूँ कि ऐसा क्या था जो उसने फ़ोन पे मुझे बताया नहीं, मुझे बुलाकर ही बताना चाहता है। तो भाई ये सारी चीज़ें जानने के बाद मैं उसकी तरफ निकल गया हूँ और थोड़ी सी दूरी पर वो दिखा रहा है, ऑलमोस्ट हम लोकेशन पे पहुँच गए हैं। ये रही वो लोकेशन और यहीं पर राइट साइड में बैठा है सीजे अपनी गाड़ी में, सीजे नहीं सीजर अपनी गाड़ी में, और सीजे उसके साथ जाके बैठ गया है। भाई हम दोनों इस गाड़ी के अंदर से क्या देखते हैं, हमें अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता। यहाँ से निकलते हैं दो पर्पल गैंग के बंदे। मुझे लगता है सारी की सारी साजिश इनकी होगी, लेकिन भाई राइडर और स्मोक, बिग स्मोक, ये मोटा भुना हुआ आलू फिर निकलते हैं और अंदर से पुलिस वाला भी निकलता है टेम्पनी। मुझे लगता है कि भाई इनकी कोई लाइक इन्होंने सुलह करी है कि भाई हम आपस में लड़ेंगे नहीं या ऐसा कुछ, लेकिन बाद में पता चलता है कि भाई इन्होंने तो स्वीट की सुपारी दे दी है पर्पल गैंग को, और ये चाहते हैं कि अगर स्वीट किसी भी तरीके से इस रास्ते से हट जाए तो सीजे को हम लोग बाद में हटा देंगे और ये पूरा एरिया हो जाएगा हमारा। तो भाई इस गलती के लिए, साजिश के लिए मैं इनको माफ़ तो करूँगा नहीं कभी भी, लेकिन अभी मेरा भाई एक खतरे में और मुझे उसे बचाने जाना है। तो इसको आप समझ लीजिए ब्रो कॉल। और भाई कैसे भी करके मैं स्वीट को कुछ होने तो दूंगा नहीं। तो भाई मुझे उसकी लोकेशन पता है कि वो कहाँ पर अवेलेबल है और इस टाइम पे पर्पल गैंग उस पर हमला कर चुकी है, ये भी पता चल गया है। तो भाई अभी मेरे अंदर जो खून की ज्वाला धधक रही है मैं उसको रोक नहीं पा रहा हूँ और मैं जा रहा हूँ सीधा उसी लोकेशन पर। और भाई यहाँ पर ऑलरेडी धुआंधार चल रही है, मैंने जाके मारी सीधा पर्पल गैंग के बंदे को टक्कर। और भाई उसके बाद तो यार मेरे अंदर पता नहीं क्या हो गया है, मेरे पास कोई बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं है, पावर मेरी आधी से भी कम है, लेकिन भाई मुझे डर नहीं लग रहा। मैं इन सबको मारूँ और स्वीट को बचाना मेरी जिम्मेदारी है। अभी स्वीट को बोल रहा हूँ भाई तू दो मिनट होल्ड कर, मैं अभी आया।
भाई इतनी देर में जितने भी पर्पल गैंग के बंदे थे मैंने एक एक करके सबको निपटा दिया है, बिकॉज इस टाइम में ना मेरा गुस्सा बिल्कुल आसमान पर है। पावर बहुत थोड़ी सी बची हुई है, पर मेरा मन नहीं है बिल्कुल किसी को भी छोड़ने का। और भाई यहाँ पर हो गया है मेरा मिशन थोड़ा सा समाप्त। करेंगे फिर से ट्राई, क्योंकि पावर बहुत कम थी इस बार, पावर भी बचा के चलनी पड़ेगी। शायद ओवर एक्साइटेड हो गया था मैं। इस बार ऐसा कुछ नहीं होने वाला। इस बार लोकेशन हमें अच्छे से पता है, गाड़ी हमारी फंस गई है, भागना पड़ेगा ना फट जाएगी। और भाई अभी फटी है जस्ट अभी, तो आई थिंक ये वाली टैक्सी लेकर हम लोग निकल चलता है, क्योंकि स्वीट की पावर कम होती जा रही है। उसकी पावर कम होने से पहले हमें वहाँ पहुँचना है और अपनी पावर पे भी ध्यान देकर उन बंदों को मारना पड़ेगा। भाई रास्ता मैंने ले लिया थोड़ा सा गलत, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा गलत। स्वीट बस इसी लोकेशन के आसपास ही है, मुझे लग रहा है गाड़ी गई है फर्स्ट, नहीं बच गए। और भाई ये रही वो लोकेशन, हम लोग बिल्कुल लोकेशन के पास ही हैं। फिर से एक पर्पल गैंग का बंदा निपटाया, ये दूसरा निपटाया गाड़ी से ही। और भाई तीसरे ने गाड़ी खोल के मुझे निकाल दिया है बाहर और चला दी है दो तीन गोलियाँ, पर उससे ज़्यादा पावर पे इफेक्ट आया नहीं है। और मैं पहुँच गया भाई स्वीट की लोकेशन पर। स्वीट बहुत गंदी कंडीशन में है फिर से, मुझे लग रहा है इसको बचाने के लिए सबसे पहले हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा, उससे पहले कुछ होगा नहीं। तो भाई जितने भी पर्पल गैंग के बंदे हैं एक एक करके पहले तो पहले उनको निपटाना पड़ेगा, और उनकी अगर री रीइंफोर्समेंट आई तो उनको भी देखना पड़ेगा। भाई गाड़ी पे गाड़ी आए जा रही है, लेकिन भाई गाड़ी रुकने से पहले पलटा दे रहे हैं हम लोग। उनकी रीइंफोर्समेंट खुले इससे पहले तो गाड़ी फट जाती है उनकी। तो भाई लाइक एक भाई से पंगा लिया तुम लोगों ने, छोड़ूँगा नहीं मैं तुम लोगों को, एक भी बंदा नहीं बचेगा, एक भी। तो भाई पूरी की पूरी गैंग निपटने के बाद तब आती है पुलिस, क्योंकि मुझे पता था कि ये मिली भगत है पुलिस वालों की भी, तो मैंने सीधा हाथ खड़े कर दिए, बिकॉज ये गिरफ्तार करने के मूड से नहीं, ये इनकाउंटर करने के मूड से आए थे। टेम्पनी के ऊपर मेरे भी बहुत सारे उपकार हैं, लेकिन उसने कैसे न कैसे करके मुझे छोड़ दिया। भाई वो मुझे लेकर आया किसी अननोन जगह पर। अभी अभी उसने मेरा मास्क हटाया, मुझे नहीं पता है मैं किस एरिया में हूँ, क्या चल रहा है यहाँ पर। फिर वो मुझे एक्सप्लेन करता है कि भाई देख, तूने ना बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए की हैं, तो तेरे को मारना हमें वर्थ नहीं लगा, वरना तेरे को हम मार भी देते। स्वीट को ख़त्म करने के लिए कहा था सीज़र ने और मोटे आलू ने, स्मोक ने। तो भाई इनकी बात ये हुई थी कि अगर ये लोग ऐसा करेंगे तो ये लोग इलीगल धंधे का जो परसेंट है प्रॉफिट का, दोनों गैंग वो टेम्पनी को देंगे। ये बस चाहते हैं कि हमें बाहर निकालना, मुझे और स्वीट को, बिकॉज़ हम ऐसी किसी भी अलायंस का पार्ट कभी नहीं बनेंगे, बिकॉज़ हमें हमारी गैंग, हमारे घर वाले बहुत प्यारे हैं। तो भाई उस नशेड़ी ने और उस आलू ने हमारी पूरी गैंग का सौदा कर दिया था बहुत सस्ते में। फिर भी पुलिस वाले ने मुझे छोड़ दिया है ये कहकर कि भाई देख तेरा भाई जो है वो बिल्कुल सही सलामत है, ज़िंदा है और उसका इलाज चल रहा पुलिस के हॉस्पिटल में।
अगर उसको ज़िंदा देखना चाहता है तो तुझे इसी एरिया में रहना पड़ेगा, हम तेरे को एक कॉटेज दे देंगे, एक बाइक दे देंगे, और तुझे ऐसे बहुत सारे काम हैं इस आउटस्कर्ट एरिया में जो हमारे लिए करने पड़ेंगे। तो अगर तू उन सबको अच्छे से कर देता है तो स्वीट बिल्कुल ठीक रहेगा, तुझे वापस भी मिल जाएगा और शायद तेरे को तेरा एरिया भी वापस दिलाने में हेल्प कर सकते हैं उन लोग। पर अभी फ़िलहाल तुझे रहना पड़ेगा इसी एरिया में और हमारे लिए कुछ काम करने पड़ेंगे, जिसमें से पहला ये है कि एक बहुत ही खुफिया एजेंट जिसको मेरे खिलाफ, मतलब टेम्पनी जो पुलिस वाला है इसके खिलाफ बहुत सारे सबूत मिले हुए हैं, उसको एस एफ बी आई ने, एस बी आई नहीं, एफ बी आई ने अपनी गिरफ्त में रखा हुआ है पहाड़ी के ऊपर, और वो भी बहुत हाई सिक्योरिटी के साथ। तो तुम्हें जाना है उसके पास और उसको मारना है और मार कर उसका एक फ़ोटो भेजना है हमको, ताकि हमें पता चल जाए कि प्रूफ मिल जाए कि यहाँ पे वो मार दिया है और उसके उसके बाद कोई ख़तरा बचा नहीं है अभी। तो मैं उस चीज़ से कर लेता हूँ अगर, क्योंकि एक बंदे को मारने के लिए, लाइक एक बंदे को मारने में क्या ही प्रॉब्लम आती है, मैं तो पता नहीं कितने मारे हुए हैं अभी। तो भाई उसकी लोकेशन ढूंढते ढूंढते मैं आ गया हूँ उसी रास्ते पर, और अब यहाँ से वो रास्ता स्टार्ट हो जाता है। भाई इन्होंने मानना पड़ेगा, एफ बी आई ने जो अपना बनाया है लोकेशन वो कितनी सही जगह पे बनाया है। यहाँ पे मतलब बंदा अगर आ जाए तो उसको खुद मन करे कि यार नहीं यार ऊपर क्या करेंगे जाके, चलो निकल निकलते हैं यहाँ से। और ऐसी लोकेशन पे ऊपर जाकर भाई कितना पतला रास्ता है, ऐसी लोकेशन पे ऊपर जाके उन्होंने बनाया अपना खुफिया कॉटेज। इसके अंदर एक दूसरे एजेंट को रखा हुआ है जिसके पास सारे प्रूफ हैं, ताकि उसको कोर्ट ले जाने तक बिल्कुल सेफ रखा जाए। पर भाई अगर वो बंदा मेरी हेल्प कर रहा है और अगर मेरे मेरे लिए बाद में भी काम आएगा तो मैं उसको भी छोड़ नहीं सकता। ये है वो कॉटेज, चारों तरफ है पुलिस वाले, और भाई पुलिस वालों से होते हुए मुझे जाना पड़ेगा अंदर, उस बंदे को मारना पड़ेगा और उसको फ़ोटो भी खींचनी पड़ेगी। अभी इस पॉइंट पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे साथ क्या है कि मेरे पास कोई गन नहीं है और वो सारे एफ बी आई एजेंट हैं, उन सबके पास गन होएगी। तो भाई अगर उन लोगों को, मतलब अगर उस बंदे को मार के मैं क्लियर करके आ जाता हूँ तो आप लोगों को करना पड़ेगा इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार प्लीज़, बहुत कम सब्सक्राइबर हैं, रिक्वेस्ट ही कर रहा हूँ, ऑर्डर नहीं दे रहा मैं, ठीक है। तो भाई अभी ये लोकेशन है सामने की तरफ, मैं सोच रहा हूँ कि इसका फ़ोटो खींचने से अगर काम बन जाएगा तो भाई यहाँ पर है तो खींच के देखते हैं एक बार। वो बंदा मारना ही है, उससे लोकेशन की फ़ोटो खींचनी है। भाई फ़ोटो खींचने से कुछ खास इम्पैक्ट आया नहीं है, मेरे को कोई और गाइडेंस मिला नहीं है। टाइम बचा है थोड़ा सा कम, अभी मुझे जाकर करना पड़ेगा इनके ऊपर अटैक ही। पर भाई उनके पास गन है, मैं ओपनली अटैक कर नहीं सकता, वरना पहुंचने से पहले तो बिछा देंगे मेरे को। तो पेड़ के पीछे से होते होते इतने बड़े बड़े पेड़ हैं, एक तो एक बंदे का तो पचास गुना बड़ा है। पर यहाँ से भी वो जो बंदा वो लोकेशन दिख नहीं रही है, वो रेड कलर का मार्क ज़रूर दिख रहा है, बंदा भी दिख रहा है, बट फोटो खींचने से कुछ हो नहीं रहा।
अब मैं चलता हूँ, एक काम करता हूँ, अंदर ही चला जाता हूँ कैसे ना कैसे करके। वो बंदा दूसरी तरफ देख रहा था, इतने में बैठ के मैं अंदर चला गया हूँ। और ये रहा बंदा, इसको मुक्कों से ही मारना पड़ेगा। बंदा कमज़ोर था तो मुक्कों से ही मर गया। इसकी खींचनी एक फ़ोटो, भाई फ़ोटो खींचते ही हमारा जो मिशन है वो यहाँ इस पॉइंट पे हो गया ख़त्म। तो अभी इन्हीं की बाइक लेकर मैं निकल जाता हूँ, अपनी बाइक तक भाग के जाऊँगा, इतनी देर में तो निपटा देंगे मेरे को। तो अपनी बाइक लेकर मैं निकल गया हूँ और पूरा रास्ता वैसे ही तय करने से अच्छा मुझे लग रहा है कि पहाड़ी से कूद जाता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, री अटैम्प्ट करना पड़ेगा। री अटैम्प्ट कर लेंगे यार, निकालते हैं सही। और ओ हो हो भाई देखा क्या जंप था ये, लाइक मज़ा ही आ गया यार ये जंप करके। इसका शॉर्ट्स भी अपलोड करूँगा पक्का मैं। ये जंप बढ़िया था, ये भी और वो पहले वाला भी जहाँ से मिशन स्टार्ट किया था। तो भाई अब मैं पहुँचने वाला हूँ उस लोकेशन पे, मिशन हो गया है कंप्लीट। प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस हम लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपने घर वालों का रखो ध्यान और तब तक आप सबको राम राम।